हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे Florence Nightingale के बारे में कि Florence Nightingale कौन थी और वो कहाँ की रहने वाली थी, उनका काम क्या था, सारे उनके हिस्ट्री के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें देखते हैं Florence Nightingale के बारे में क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। आगे देखिए इसमें Florence Nightingale is considered to be the founder of modern nursing. मतलब क्या है, जो Florence Nightingale थी वो आधुनिक नर्सिंग की जन्मदात्री मानी जाती हैं, ठीक है। मतलब Florence Nightingale को आधुनिक नर्सिंग का, आधुनिक नर्सिंग की जन्मदात्री माना जाता है, ठीक है। फिर आगे इसमें है, she recognise the nursing profession as a prestigious profession and made significant contribution in the field of nursing. क्या है इसमें जो Florence Nightingale है उन्होंने नर्सिंग व्यवसाय को, नर्सिंग बिजनेस को एक प्रतिष्ठित पेशे के रूप में पहचान दी और नर्सिंग के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था, ठीक है। आगे इसमें देखिए, she is known, she is also known as lady with the lamp. क्या है कि इन्हें क्या है, जो Florence Nightingale है उन्हें लेडी विद द लैम्प के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। फिर आगे इसमें देखिए, in her honour her birthday is celebrated as nurses day. मतलब इनके सम्मान में इनके जन्मदिन को नर्सेज दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। फिर आगे इसमें क्या है, Florence Nightingale was born on May twelve eighteen twenty in a rich high class British family in the city of Florence Italy. क्या है कि जो Florence Nightingale है उनका जन्म बारह मई अठारह सौ बीस में इटली के Florence Nightingale में, फ्लोरेंस शहर में एक धनी मतलब एक high high class British family के बीच में हुआ था। इन, इन क्या है आगे इसमें कि her father's name was William Edward and mother's name was Fanny. क्या है इनके पिता का नाम विलियम एडवर्ड एवं माता का नाम फैनी था, ठीक है। फिर आगे इसमें देखिए, against the wishes of her families she educated herself and studies nursing. क्या है इसमें कि इनके पिता अपने मतलब क्या है अपने परिवार की इच्छा के विरुद्ध, मतलब अपनी फैमिली के इच्छा के विरुद्ध जाकर के इन्होंने अपने आप को एजुकेट किया, शिक्षित किया और नर्सिंग की पढ़ाई की, ठीक है। जो जो Florence Nightingale थी वो अपने परिवार के विरुद्ध जाकर के उन्होंने अपने आप को एजुकेट किया और नर्सिंग की पढ़ाई की, ठीक है। आगे इसमें देखिए, she did not get married because she believe believe that marriage would interfere with her duty to serve her patient. क्या है कि इन्होंने शादी नहीं की क्योंकि इनका मानना था कि शादी से इन्हें इनके मरीजों की सेवा करने में हस्तक्षेप होगा, प्रॉब्लम होगी, ठीक है।
फिर आगे इसमें देखिए कि in this Crimean war of 1854 she took care of injured British soldiers and saved many soldiers from dying. क्या है कि uh, सन अट्ठारह सौ चौवन के क्रीमिया के युद्ध में इन्होंने जो Florence Nightingale है उन्होंने घायल ब्रिटिश सैनिकों की देखभाल की एवं उनके अनेक सैनिकों को मरने से बचाया था, ठीक है। For this on October 21, 1854, Florence Nightingale and 38 nurses including one of the, uh, one of their aunt. क्या है कि uh, जो इन्होंने uh, इसके लिए इक्कीस अक्टूबर अठारह सौ चौवन को Florence Nightingale और अड़तीस नर्स जिनमें उनकी एक आंटी भी शामिल थी, ठीक है। आ, फिर इसमें देखिए and aunt and fifteen fifteen Catholic nurses reached the British camp and saw the bad situation of the injured soldiers there and provide them service. क्या है कि अठारह सौ मतलब क्या है इक्कीस अक्टूबर अठारह सौ चौवन को Florence Nightingale और अड़तीस नर्स जिनमें से एक आंटी भी शामिल थी और पंद्रह कैथोलिक नर्स ब्रिटिश कैंप में पहुँची एवं इन्होंने वहाँ घायल सैनिकों की बुरी स्थिति देखा और उन, उसकी सेवा में लग गई, ठीक है। जो क्रीमिया का युद्ध हुआ था वहाँ पे उन्होंने इक्कीस अक्टूबर अठारह सौ चौवन को Florence Nightingale और अड़तीस नर्स और उनकी एक आंटी भी उसमें शामिल थी और पंद्रह कैथोलिक नर्स ब्रिटिश कैंप में पहुँची। इन्होंने क्या किया कि सारे नर्स मिलकर के ब्रिटिश कैंप में पहुँची और उन्होंने वहाँ जो घायल घायल सोल्जर्स थे, जो घायल सैनिक थे, उनकी बुरी स्थिति को देखते हुए उनकी सेवा में लग गई, ठीक है। फिर आगे इसमें देखिए कि while taking care of the soldiers they saved life lives of many soldiers. क्या है कि वहाँ सैनिकों की देखभाल करते हुए, मतलब जो Florence Nightingale है और अन्य जो नर्स कैंप में गई थी, तो वहाँ की उन लोगों ने वहाँ के सैनिकों की कंडीशन देखते हुए दे, आ, क्या है देखभाल करते समय इन्होंने कई सैनिकों की जांच जान बचाई थी, ठीक है। जो Florence Nightingale जो और जो अन्य जो उसमें नर्स गई थी कैंप में जो सोल्जर्स की सेवा करने के लिए, तो जो क्या है उन्होंने सैनिकों की देखभाल करते हुए कई सैनिकों की उन्होंने जान बचाई थी, ठीक है। फिर आगे इसमें देखिए in the battle of Crimea she received the title of lady with the lamp because Florence Nightingale roamed around in darkness darkness of the of the night to take care of injured by taking a lamp in her hand. क्या है कि इन्होंने क्या है क्रीमिया के युद्ध में इन्होंने लेडी विद द लैम्प का नाम प्राप्त किया। मतलब क्या है क्रीमिया युद्ध में जहाँ इन्होंने ये जाकर के जो सैनिक की देखभाल की थी, तो वहाँ पे इन, इनको लेडी विद द लैम्प का नाम भी दिया गया। और क्या है कि फ्लोरेंस, क्योंकि Florence Nightingale रात के अंधेरे में, मतलब जो इनको लेडी विद द लैम्प क्यों कहा गया, क्योंकि इन्होंने Florence Nightingale ने रात के अंधेरे में हाथ में लैंप लेकर घायलों की देखभाल के लिए चारों ओर घूमती रहती थी, ठीक है। तो इसलिए इनको लेडी विद द लैम्प के नाम से भी वहाँ पे इनको नाम दिया गया, ठीक है। फिर आगे इसमें क्या है, She died in London on August thirteen nineteen ten at the age of ninety. क्या है इनका जो डेड क्या है, नब्बे वर्ष की उम्र में हुआ, तेरह अगस्त उन्नीस सौ दस को लंदन में हो गया था। मतलब जो Florence Nightingale थी उनकी डेथ नब्बे वर्ष की उम्र में तेरह अगस्त उन्नीस सौ दस को लंदन में हुआ था, ठीक है। फिर आगे इसमें क्या है, द Florence nightingale pledge, मतलब क्या है Florence Nightingale क्या क्या, क्या प्रतिज्ञा क्या क्या है उसको हमको देखना है। फर्स्ट इसमें देखिए, I will spend my life practising nursing with sincerity and honesty. मतलब क्या है कि इनका पहला प्लेज था, प्रतिज्ञा था कि मैं अपना जीवन पवित्रता पवित्रता से और ईमानदारी से अपने पेशे का अभ्यास करने में बिताऊँगी, ठीक है। फिर इनका सेकंड प्लेज था, I will stay away from anything harmful and will not take any harmful medicine और deliberately give it it to anyone. क्या है कि इनका दूसरा प्लेज था, प्रतिज्ञा था, मैं जो कुछ भी हानिकारक या हानिकर है उससे दूर रहूँगी और किसी भी हानिकारक दवाई को न तो लूँगी और न ही जानबूझकर किसी को दूँगी, ठीक है। फिर नेक्स्ट इनका जो प्लेज है थर्ड वाला, I will keep any personal और family information confidential that I am receiving in my work. क्या है कि इनका थर्ड थर्ड वाला जो प्लेज है वो है कि मैं मेरे कार्य के मध्य मुझे जो कुछ भी जो भी व्यक्तिगत या पारिवारिक जानकारी प्राप्त होगी उसे अपने पास सुरक्षित रखूँगी, ठीक है। मतलब जो पेशेंट से जो जिसकी मैं देखभाल कर रही हूँ उसका कुछ भी अगर आ, कोई बात हमको पता चलती है तो उसको मैं अपनी अपने पास ही सुरक्षित रखूँगी, ठीक है। इनका तीसरा वो प्लेस था। नेक्स्ट प्लेस क्या है इनका और लास्ट क्या है, I sincerely assist the doctor in his work and will dedicate myself to the welfare of those I am committed to care for. क्या है कि मैं ईमानदारी के साथ चिकित्सक की उसके कार्यों में सहायता करूँगी। मतलब क्या है कि डॉक्टर की ईमानदारी से मैं डॉक्टर की उसके कार्य में सहायता करूँगी तथा जिनकी देखभाल के प्रति मैं प्रतिबद्ध हूँ उनके कल्याण के लिए अपने आप को समर्पित करूँगी, ठीक है। तो ये क्या है, Florence Nightingale का ये प्रतिज्ञा था जो उन्होंने अप, अपने काम से पहले लिया था, ठीक है। तो फर्स्ट क्या था कि वो फर्स्ट वाला प्रतिज्ञा ली थी कि मैं अपना जीवन पवित्रता से और ईमानदारी से अपने पेशे का अभ्यास करने में बिताऊँगी। सेकंड था, मैं जो कुछ भी हानिकारक या हानि, हानिकर है उससे दूर रहूँगी और किसी भी हानिकारक दवाई को ना तो लूँगी तथा ना ही किसी को जानबूझ करके दूँगी, ठीक है। और थर्ड इनका प्रतिज्ञा था कि मेरे कार्य के बीच में मुझे जो कुछ भी व्यक्तिगत या पारिवारिक जानकारी प्राप्त होगी उसे अपने पास सुरक्षित रखूँगी। और लास्ट इनका प्लेस था, मैं ईमानदारी के साथ डॉक्टर की उसके कार्यों में सहायता करूँगी तथा जिस, जिनकी देखभाल के प्रति मैं प्रतिबद्ध हूँ उनके कल्याण के लिए अपने आप को समर्पित करूँगी, ठीक है। तो हम आज देखें Florence nightingale के हिस्ट्री के बारे में। इसमें क्या है कि जो Florence nightingale है उनको जन्मदात्री भी कहा जाता है नर्सिंग का, ठीक है। और इनका जो क्या है कि इनको लेडी विद द लैम्प के नाम से भी जाना जाता है। इनका इनके सम्मान में इनके जन्मदिन को नर्सेज दिवस के रूप में मनाया जाता है। Florence nightingale का जन्म 12 मई 1820 में इटली के Florence nightingale में, फ्लोरेंस शहर में एक हाई क्वालिटी फैमिली के बीच में हुआ था। इनके पिता का नाम विलियम एडवर्ड एवं माता का नाम फैनी था, ठीक है। और अपने परिवार की इच्छा के विरुद्ध जाकर के इन्होंने अपने आप को एजुकेट किया और नर्सिंग की पढ़ाई की। और इन्होंने शादी नहीं की क्योंकि इनका मानना था कि शादी से इन्हें इनके मरीजों की सेवा करने में हस्तक्षेप होगा, ठीक है। फिर क्या इन्होंने अठारह सौ चौवन में क्रीमिया के युद्ध में इन्होंने घायल ब्रिटिश सैनिकों की देखभाल की और अनेक सैनिकों को मरने से बचाया। इस, इन, इसके लिए 21 अक्टूबर अठारह सौ चौवन को Florence nightingale और अड़तीस नर्स, जिनमें से उनकी एक आंटी भी शामिल थी, और पंद्रह कैथोलिक नर्स ब्रिटिश कैंप में पहुँची। मतलब ब्रिटिश कैंप लगा हुआ था, वहाँ पे इन्होंने सारे नर्स को लेकर के पहुँची। और क्या है, उन्होंने वहाँ घायल सैनिकों की बुरी स्थिति को देख, देखा, उनकी सेवा में लग गई, ठीक है। वहाँ सैनिकों की देखभाल करते हुए इन्होंने कई सैनिकों की जान बचाई। क्रीमिया के युद्ध में इन्होंने और लेडी विद द लैम्प का नाम भी प्राप्त किया, क्योंकि Florence nightingale रात के अंधेरे में हाथ में लैंप लेकर घायलों की देखभाल के लिए चारों ओर घूमती रहती थी। इनका निधन, इनकी डेथ नब्बे वर्ष की उम्र में तेरह अगस्त 1910 को लंदन में हो गया था, ठीक है। और लास्ट में हम देखें इनका प्लेस क्या क्या है, आगे इसमें बता दिया गया आपको, ठीक है। Thank you.